अस्सलाम दोस्तों and welcome to Cric Reviewer show. आज इस शो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि मुल्तान सुल्तान वर्सेस peshawar zalmi का पहला मैच हुआ है गद्दाफी स्टेडियम में। psl का पहला मैच नहीं हुआ, psl का तो सिक्सटीन मैच है, लेकिन गद्दाफी स्टेडियम लाहौर में ये पहला मैच है और इंतहाई से ज़्यादा बिल्कुल बिल्कुल वन साइडेड और बोरिंग मैच हुआ है पहला गद्दाफी स्टेडियम वाले मैच का। मुल्तान सुल्तान से सिंगल हैंडेडली peshawar zalmi को बीट किया है 42 रन से और बहुत ज़्यादा जैसे कहते हैं दर्दनाक हारें मिल रही हैं peshawar zalmi को, क्योंकि क्योंकि वो अभी तक सिक्स मैचेस खेल चुके हैं और फोर पॉइंट्स है सिर्फ और सिर्फ इनका, और फिफ्थ नंबर पे हैं peshawar zalmi की टीम। peshawar zalmi की टीम के भी हालात बहुत अभी ख़राब जा रहे हैं। खैर कमबैक तो कर सकते हैं, क्योंकि अगर आखिरी के चार अगर आखिरी के चार जीत जाते हैं ये लोग तो हो सकता है आ सकते हैं, लेकिन फिर भी बड़ा मुश्किल हो गया अभी peshawar zalmi के लिए आना, क्योंकि अभी कॉम्पिटिटिव जो इनकी टीम्स हैं थ्री टॉप पे तो हैं ही। मुल्तान सुल्तान की तो भाई विनिंग स्ट्रीक कंटिन्यूज़ है, मुल्तान सुल्तान की तो विनिंग स्ट्रीक किसी ने भी नहीं तोड़ी। अब देखते हैं भाई आगे जाके कौन तोड़ता है। अब तो बाकी फोर टीम्स ही बची हैं, कौन तोड़ती है, Karachi King, Quetta Gladiator, Islamabad United, Lahore Qalandar. अब इन चारों में से पता नहीं कौन इनकी विनिंग स्ट्रीक तोड़ता है सबसे पहले, अब यही देखेंगे हम, क्योंकि आज का मैच जो होगा वो लाहौर कलंदर्स वर्सेस मुल्तान सुल्तान का होगा। देखा जाएगा कि लाहौर कलंदर्स क्या इनकी विनिंग स्ट्रीक ब्रेक कर पाएगा या नहीं। खैर back to this match, Multan Sultan ने 183 का टारगेट दिया, जो इंतहाई से ज़्यादा थोड़े इस पिच पर थोड़ा ज़्यादा टारगेट था, क्योंकि गद्दाफी स्टेडियम मशहूर है, पहले बैटिंग करो फिर दूसरी इनिंग में जीतो, क्योंकि पहले बैटिंग कर, करने वाला अभी तक जीत रहा है, चाहे नेशनल स्टेडियम की आप आखिरी मैचेस की बात कर लें। और अभी स्टार्ट भी एक ऐसे मैच से हुआ है जिसमें जिन्होंने पहले बैटिंग की और वही जीता है, पहले बैटिंग करने वाली टीम ही जीती है, क्योंकि peshawar zalmi टॉस जीता और बॉलिंग ली थी, तो इनको चाहिए था कि बैटिंग लेता, कि बैटिंग करके ये डिफेंड करने में आसानी हो जाती है, क्योंकि ड्यू भी बहुत कम होती है लाहौर में, तो इस वजह से बहुत ईजी हो जाता है टारगेट डिफेंड करना। मुल्तान सुल्तान के शान मसूद ने सबसे ज़्यादा अच्छी इनिंग्स खेली, 69 रन 46 बॉल्स पे उन्होंने खेली और ऐसा लग रहा था भाई सब के सब फोर सिक्स इतना मार रहे थे मुल्तान सुल्तान की तरफ से। असल जो मोमेंटम आखिरी में जो बिल्ड किया है वो टिम डेविड ने किया है और टिम डेविड की वजह से इसको 180 तक पहुंच पाया, वरना नहीं पहुंच पाता, वरना 170 160 तक ये स्कोर रह जाता, क्योंकि टिम डेविड ने जैसी 34 रन की इनिंग्स खेली 14 बॉल्स पे, वो बहुत ही ज़्यादा जैसे कहते हैं फास्ट इनिंग्स थी। अगर वो थोड़ा और टिक जाते, थोड़ा और टिक जाते वो, तो वो 200 क्रॉस करवा लेते अपनी टीम को, आराम से 200 क्रॉस हो जाती मुल्तान सुल्तान की टीम, जैसे पहले इन्होंने क्रॉस की थी peshawar zalmi के अगेंस्ट, 223 का टारगेट दिया था उनको, लेकिन अब थोड़ा कम टारगेट हुआ क्योंकि peshawar zalmi की बॉलिंग में भी चेंजेस आए। लियाम लिविंगस्टन को पूरे के पूरे फोर ओवर्स दिए गए, लियाम लिविंगस्टन भी आ गए। खैर peshawar zalmi की बैटिंग के बारे में ज़रा बात कर लेते हैं। peshawar zalmi की बैटिंग ने बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंट किया क्योंकि उनकी बैटिंग में कोई भी ऐसा नहीं हुआ जो जमा रहा और जो अपनी टीम के लिए खेल रहा हो, अपने लिए नहीं, जो अपनी टीम को जिताने के लिए खेल रहा हो। लियाम लिविंगस्टन का शुरू में लग रहा था कि वो थोड़ा थोड़ा सेट हो रहे हैं, वो थोड़ा बहुत मतलब इजीली मारना चाह रहे हैं, वो सिक्सेस मार रहे थे, फोर्स भी मार रहे थे, लेकिन फिर Abbas Afridi emerging player Multan Sultan के, उन्होंने इतनी बड़ी इतनी बड़ी विकेट ली peshawar zalmi की, लियाम लिविंगस्टन की। और मैं तो खुद इतना हैरान हो गया भाई, ये इमर्जिंग प्लेयर और लियाम लिविंगस्टन की इन्होंने विकेट ले ली। तभी कहते हैं लोग कि हमारे लोकल प्लेयर्स, हमारे पाकिस्तानी बॉलर्स का लेवल ही अलग है, क्योंकि हमारे पाकिस्तानी फास्ट बॉलर्स, सीमर्स आपको बहुत ज़्यादा मिल जाएगा और पाकिस्तान कहलाता ही land of seamers and fast bowlers है। और जब लियाम लिविंगस्टन आउट हो गए तो शोएब मलिक ने 44 रन की इनिंग्स खेली, फिर वो आउट हो गए थे। और सबसे अच्छी जो बॉलिंग कराई है मुल्तान सुल्तान की तरफ से वो करवाई है ब्लेसिंग मुजराबानी ने। ब्लेसिंग मुजराबानी जिम्बाब्वे के लोकल प्लेयर हैं। और मैं आपको ये बता दूं, मुल्तान सुल्तान की टीम ना बड़े प्लेयर्स पर डिपेंड नहीं करती। जो जो बड़े प्लेयर्स हैं ना इनके, वो परफॉर्म ही नहीं कर रहे। जो इनके लोकल प्लेयर है जैसे शान मसूद, शान मसूद एक तरीके के लोकल प्लेयर हैं इनके, मतलब कुछ बड़ा नाम नहीं है वो, वो इतना अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। मैच विनिंग उन्होंने इनिंग खेली है, एक मैन ऑफ द मैच वाली इनिंग खेली है 69 रन की, और अपनी टीम को इतना अच्छे टोटल तक पहुंचाया उन्होंने, शुरू में मोमेंटम बिल्ड किया। ये शान मसूद हो गए। और अभी शोएब मकसूद की तो खैर फॉर्म ही चल ही नहीं रही, क्योंकि उनको खुद जानबूझकर muhammadrizwan ने नंबर 7 पे भेजा और नंबर 3 पर टिम डेविड को अटैक करने के लिए भेज दिया, वरना अगर नंबर 3 पे शोएब मकसूद को भेजते तो बना बनाया मोमेंटम मुल्तान सुल्तान का डिस्ट्रॉय हो जाता और ये 160 170 तक ही स्कोर रुक पाता, क्योंकि peshawar zalmi की भी कुछ खास बॉलिंग नहीं थी, तो इस वजह से peshawar zalmi की टीम ही 180 का टारगेट डिजर्व करती थी। लेकिन वहाब रियाज ने अच्छी बॉलिंग कराई थी, 34 रन दिए थे और सबने तकरीबन 34 34 रन ही दिए थे और एक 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 विकेट उन्होंने सबने ली थी। और फिर peshawar zalmi की बैटिंग में कुछ भी नहीं हुआ। शोएब मलिक ने 44 रन बनाए, ब्लेसिंग मुजराबानी ने 3 विकेट्स ली और जिम्बाब्वे के वो लोकल प्लेयर और जिम्बाब्वे की टीम से इतनी अच्छी बॉलिंग नहीं कराते जितने जो वो मुल्तान सुल्तान की टीम में आए हुए पिछले साल से अबू धाबी में भी इतना अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। 3 wicket haul, 4 wicket haul, 2 wicket haul वो हमेशा अपनी टीम को लेके देते हैं हर मैच में, जब भी वो परफॉर्म करने आते हैं, जब भी अपनी टीम की तरफ से वो मैच खेलते हैं। तो ऐसे मुल्तान सुल्तान की कोई भी अभी तक विनिंग स्ट्रीक नहीं तोड़ पाया। अब उम्मीद तो यही करते हैं भाई आगे जाके कोई ना कोई टीम इनकी विनिंग स्ट्रीक तोड़ दे, क्योंकि अभी तक ये वाहिद अभी तक टीम है भाई शुरू के शुरू के अपने छः के छः मैचेस जीत के आराम से top of the points table बैठी हुई है और क्वालिफाई भी कर चुकी है मुल्तान सुल्तान की टीम सेमीफाइनल के लिए, प्लेऑफ्स के लिए। अब कोई भी उनको नहीं हटा सकता क्वालिफाई से बाहर। ये थी आज की वीडियो। फिर वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को जरूर टिप्स फ्रेंड्स और क्रिकेट शौकीन के साथ जरूर शेयर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब के बराबर में बेल आइकन भी जरूर प्रेस कर दें। अल्लाह हाफिज़।